नाइन्टी परसेंट लोग नहीं जानते हैं बालों को लंबा करने का ये तरीका। जी हाँ फ्रेंड, आज जो मैं आपको तरीका बताने वाली हूँ, बहुत ही कम लोग इसके बारे में जानते हैं, लेकिन ये आपके बालों के लिए इतना कारगर है कि आप खुद हैरान हो जाओगे। ये आपके बालों की हर समस्या के लिए रामबाण का काम करेगी, चाहे आपके बाल कितने भी ख़राब हो, रूखे सूखे बेजान बालों में एक नई जान डाल देगी। इसलिए आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल, यूजफुल होने वाली है। बिना स्किप किए वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखें, जिससे कि आपको कंप्लीट जानकारी मिल पाए। इस नुस्खे को इस्तेमाल करने से आपके बालों का झड़ना तो बंद होगा ही, साथ में ही आपके छोटे बाल बहुत ही तेज़ी से लंबे होने स्टार्ट हो जाएँगे। ये आपके बालों को बहुत ही फास्ट ग्रो करने में हेल्प करती है। कुछ ही दिनों में आपको इसके इस्तेमाल से आपके छोटे पतले बाल लंबे मोटे हो जाएँगे, लेकिन आपको इसका सही तरीका पता होना है कि इसे आपको कैसे यूज करना है जिससे कि इसके फ़ायदे आपके बालों को मिल पाए। और इसके इस्तेमाल से आपके जो हेयर रूट वीक हो गए हैं, जिससे कि आपके बाल टूट रहे हैं, गुच्छों में आपके बाल निकल रहे हैं, जब भी आप कोम करती हैं या बाल धोने के टाइम आपके बाल बहुत ही क्वांटिटी में निकल रहे हैं, तो इसके इस्तेमाल से आपके बालों की जो जड़ें हैं मजबूत होती हैं, जिससे कि आपके बाल नहीं टूटेंगे और ना ही आपको हेयर थिनिंग की समस्या होगी। इसलिए आज का नुस्खा आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल, बहुत ही इफेक्टिव होने वाली है। अगर आप सोचेंगे कि आपके बाल टूटते ही क्यों हैं, तो आपकी ये समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएँगी। हम क्या करते हैं, जब हमारे बाल टूटने स्टार्ट होते हैं, हमें हेयर फॉल होने लगती है, तो हम बहुत सारी चीज़ें अपने बालों पे अप्लाई करने स्टार्ट कर देते हैं, जिससे कि हमारे बालों का टूटना बंद हो जाए। लेकिन आपको पहले ये जानना होगा कि आपके बालों के टूटने की यानी हेयर फॉल का क्या कारण है, किस वजह से आपके बाल इतनी ज़्यादा मात्रा में निकल रहे हैं, टूट रहे हैं। अगर आप ये जान जाएंगे तो आपको आसानी होगी आपके बालों की जड़ों को मजबूत करना और अपने हेयर फॉल को बंद करना। तो आज की वीडियो में आपको एक नुस्खा बताने वाली हूँ। आपके बाल चाहे कैसे भी हों, कि, किसी भी रीजन से आपके बाल झड़ रहे हों, अगर इसका इस्तेमाल करेंगी तो आपके बालों का टूटना हमेशा के लिए बंद होगा, आपके सफ़ेद बाल काले हो जाएंगे और हंड्रेड परसेंट आपके बाल जो हैं लंबे होंगे। हम सभी चाहते हैं कि हमारे बाल जो हैं लंबे, घने, काले हो और इसके लिए हम घर की चीज़ों को यूज ना करके, नेचुरल चीज़ों को यूज ना करके हम केमिकल बेस वाले चीज़ों को अपने बालों में इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि हमारे बाल धीरे-धीरे कमज़ोर हो जाते हैं और हमें बाद में चल के गंजेपन की समस्या होने लगती है। इसलिए आप कोशिश करें कि घर में मौजूद चीज़ों का आप यूज करके अपने बालों को हेल्दी करें, लंबा करें, घना बनाएं, क्योंकि नेचुरल चीज़ें जो होती हैं हमारे बालों पे धीरे-धीरे काम करती है, लेकिन आपके बालों पे हंड्रेड परसेंट ये वर्क करती है और आपके बाल हमेशा के लिए मजबूत करती है, आपके बालों को लंबा करती है। इसलिए आप कोशिश करें कि घर में रखी चीज़ों का आप इस्तेमाल करके अपने बालों को लंबा, मोटा, मजबूत बनाएं। तो आज मैं आपको जो रेमेडी बताने वाली हूँ ये बिल्कुल नेचुरल है, इससे आपके बालों को कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। बिना किसी डाउट के आप इसे इस्तेमाल करें और फिर आप देखें कि आपके बालों पर इससे कितने अच्छे फ़ायदे मिलेंगे। हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपके बालों का गिरना बंद होगा और आपके बाल लंबे होने स्टार्ट हो जाएंगे। और आपको एक बात को ध्यान देनी है कि आपको विंटर में अच्छे से अपने बालों को धोना है, गीले बालों पर बिल्कुल भी आपको कोम नहीं करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस रेमेडी के लिए आपको यहाँ पे लेना है मेथी दाने। जैसा कि सभी लोग जानते हैं कितना पावरफुल होता है हमारे बालों की ग्रोथ के लिए, हमारे बालों को सिल्की स्मूथ शाइनी, हमारे hairfall को रोकने के लिए। तो आपको यहाँ पे लेनी है मेथी दाने और आपको यहाँ पे लेना है सरसों का खल। लेकिन इसे इस्तेमाल करने से मैं आपको इसके बारे में कुछ बता दूँ कि कितना पावरफुल है हमारे बालों के लिए, कितना बेनिफिशियल है हमारे बालों की ग्रोथ के लिए। जब मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का ऑयल बनाया जाता है, जो पार्ट बच जाते हैं उसे ही यहाँ पे सरसों का खल बोला जाता है, यानी मस्टर्ड केक। ये आपको ऑनलाइन बहुत ही एक्सपेंसिव मिलती है, लेकिन बहुत ही बेनिफिशियल होती है हमारे बालों के लिए। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन्स होती है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि हमारे बालों को मजबूती देती हैं। इसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे बालों को काला करने में हेल्प करती है, आपके बालों की रुकी हुई ग्रोथ को बढ़ाती है, इसलिए हमारे बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होती है। ये आपको ऑनलाइन ईजिली मिल जाएंगी, लेकिन आप चाहें तो इसे लोकल मार्केट से भी ले सकती हैं, वहाँ भी आपको आसानी से ये मिल जाएंगी। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है इसके बारे में कि ये कैसे आपके बालों पे काम करती है या इसके कितने सारे फ़ायदे हैं, कैसे बेनिफिशियल है हमारे बालों के लिए, तो आप इसके बारे में गूगल करके देखें और जानें इसके बारे में कि इसमें कितने सारे फ़ायदे हैं हमारे बालों के लिए और कैसे हमारे बालों पे ये काम करती हैं। अगर आप इसके बारे में पढ़ेंगे तो आप खुद हैरान हो जाओगे कि ये कितना पावरफुल है हमारे बालों की ग्रोथ के लिए, हमारे hairfall को रोकने के लिए, हमारी स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए कितना बेनिफिशियल है। ये आपकी स्कैल्प जो यहाँ पर दिख रही है वहाँ पर नए बाल उगाने में भी हेल्प करती है, आपके बालों को मोटा करने का काम करती है। तो ये थी इसके बारे में कुछ जानकारी जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो कमेंट करते हैं कि क्या आपने इसे यूज किया है, हम कैसे माने कि हमारे बालों पे काम करेगी। तो पहले आप कोई भी रेमेडी पूरे अच्छे मन से, पूरे बिलीव के साथ अपने बालों पे करके देखिए, आपको हंड्रेड परसेंट इससे फ़ायदा मिलेगा, आपके बालों में फ़र्क दिखेगा। और मैं जो भी रेमेडी आपको शेयर करती हूँ, जो बताती हूँ, पहले अपने बालों पे यूज करती हूँ, फिर आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसे हमें कैसे बनाना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे लेना है मेथी दाने और आपको इसे एक गिलास के करीब पानी में उबाल लेना है। और फिर आपको जो मस्टर्ड केक है यानी सरसों का खल, इसे आपको बारीक पीस लेनी है, हमें इसका पाउडर बनाना है। फिर एक कटोरी में आपको अपने बालों के हिसाब से यहाँ पे पाउडर लेनी है, यानी मस्टर्ड केक को लेनी है। और फिर जो हमने पानी तैयार किया था, आपको इसी पानी में इसका घोल बनाना है और पाँच छः घंटे के लिए आपको इसे ऐसे ही बना के छोड़ देनी है। फिर अपने बालों पे इसे अच्छे से आपको अप्लाई करनी है, एक घंटे के लिए अपने बालों पे लगा के छोड़ देनी है। अगर आप चाहते हैं अपने बालों को और भी ज़्यादा फास्ट लंबा करना तो आप क्या कर सकती हैं, इसमें आप दही भी यूज कर सकती हैं। जिनके पास नहीं है आप इसे स्किप कर दें और केवल मेथी दाने का पानी का यूज करके भी आप इस पैक को अपने बालों पे अप्लाई करें, इससे भी आपके बालों को फ़ायदा मिलेगा। लेकिन मैं दही उनके लिए बता रही हूँ जिनके बाल बहुत ही ड्राई, रूखे सूखे बेजान हैं, तो यहाँ पे दही भी ले लें और अच्छे से आपको इसे पेस्ट बना के अपने बालों पे अप्लाई करनी है। एक घंटे के लिए अपने बालों पे लगे रहने देना है, फिर अपने बालों को अच्छे से धो लेना है। हफ्ते में आपको दो बार इस मास्क को अपने बालों पे लगाना है। आप देखेंगी आपके बाल लंबे होने स्टार्ट होंगे, आपके हेयर फॉल ज़ीरो हो जाएंगी, आपके बाल काले घने मजबूत होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.